गाइस तो आप सभी का स्वागत है एक और GTA 5 के अमेजिंग से रेस में, जिसमें आज हमारे साथ है हल्क, वो भी अपने जीप रैंगलर के साथ। और आज की रेस बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होने वाली है, वो कैसे आपको वो तो आगे वाले आ, मतलब आगे वीडियो में ही पता चलेगा। तो फटाफट से हमारे इस जीप रैंगलर में बैठते और आज की इस रेस को स्टार्ट करते, देखते कि हमारी जीप रैंगलर कैसी परफॉर्म कर पाती है अपने हल्क के पावर के साथ। तो देखो यार, ये जो रेस है ना, ये मैंने देख लिया है, इसका ट्रैक बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। तो अब फटाफट से यहाँ से फुल स्पीड में हम लोग जाएंगे और अब आप देखो आगे, ओ हमारे कार का यहाँ पर बैलेंस पूरी तरीके से चकनाचूर हो चुका है। यहाँ पर रुक जाए तो अच्छा है, और हमने रोक दिया। और ये थोड़ी सी पिचक पाचक तो नहीं गई, वैसे स्ट्रांग ही है, बट ये एकदम देखो एकदम खड़ी चढ़ाई है कि ऊपर भी हम नहीं देख सकते हैं, एकदम खड़ी चढ़ाई है ये वाली। ओ my God, तो यार पीछे तो देख सकते हैं, ये देखो, ये देखो कितनी ज़्यादा खड़ी चढ़ाई हम लोग चढ़ रहे हैं और हमारी जीप रैंगलर सही परफॉर्म कर रही है। और बातों ही बातों में हम लोग अभी नीचे सरकने वाले थे, बट हम लोग बच गए। और ये देखो गाइस, इतनी खड़ी चढ़ाई है यहाँ पर। तो हम लोग वापस इसलिए आ रहे हैं क्योंकि हम लोगों को सही तरीके से यहाँ पर जाना होगा नीचे की तरफ। तो हम लोग थोड़ा सा अच्छे से हम लोग अपनी लेंगे। और देखो ये रैंप ना बहुत ही ज़्यादा लंबा रैंप है। तो अभी हमने यहाँ पर अपनी कार को फुल स्पीड में भगा लिया है। हमारे गाड़ी जीप रैंगलर में हल्क जी बैठे हैं, जो कि बहुत ही सूझबूझ से ये कार को लेकर जाएंगे। और क्या हम लोग उस ओर पहुंच पाएंगे? अरे पहुंचा दे, पहुंचा दे, पहुंचा दे। ओ shit shit shit, what the hell, हे भगवान। अब ये जीप रैंगलर तो पूरी तन्ना फन्ने वाली। ओ ओ what is this man, ये पूरी रेलवे पटरी पर आकर गिर चुकी है और कहीं इधर उधर से ट्रेन ना आ जाए। ऑल राइट सो गाइज, हमारी जीप रैंगलर की तो मतलब हालत पूरी टाइट हो चुकी है। तो अब हमारे भैया हल्क अपनी रेड, अपनी रेड, अपनी रेड स्विफ्ट लेकर आ चुके हैं। और अब ये हल्क भैया सोच रहे हैं कि ये लोग स्विफ्ट से जो है वो यहाँ पर पार करके देख लेंगे, बट यार यहाँ से ना हमको क्या यहीं पर तो ये इसकी तन्ना फन्ना नहीं हो जाएंगे। ओ भाई बच्चा बच्चा बच्चा, ओ shit shit shit, car car कहाँ गई? अबे यार where is our car? Oh my god, वो कार कहाँ जा रही है? देखना पड़ेगा कि वो कार आखिर गई कार। वो देखो गाइस, वो देखो, वो लाल लाल जा रही है, वो वहां पर लटक गई, देखिए आपको, हे भगवान। <laughs> और इसका दरवाज़ा यहीं पर रह गया। शिट मैन। चलो अभी हम लोग अपनी नेक्स्ट कार को ट्राई करते हैं। सो गाइज, यहाँ पर हल्क भाई अभी अपनी ब्लू कलर की स्विफ्ट लेकर आए हैं और अभी एंड अभी जो है ये हल्क भैया हमारे थोड़े से इज्जतदारी से कार चलाएंगे, यानी कि स्टार्टिंग से ही यहाँ पर अपनी स्पीड को नहीं बढ़ाएंगे, क्योंकि यार अब हल्क भाई का बहुत हो गया। ये दूसरी या हाँ ये यस, ये दूसरी हार हो चुकी है हल्क भैया की। तो अभी हम लोग यहाँ से फुल स्पीड में लेकर तो जा रहे हैं। अब देखते हैं कि क्या हम लोग उस पार पहुंच पाएंगे इस स्विफ्ट से Swift में, स्विफ्ट की ताकत आज हमको पता चल ही जाएँगी दोस्तों। और हम लोग इस टायर के पार तो आ गए। और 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 what the hell Wrangler के जगह यहाँ पर स्विफ्ट पहुँच चुकी है। तो हाँ क्योंकि ये इस वजह से पहुँची क्योंकि हमने इसको थोड़ा सा इज़्ज़त से लाया। अरे रैंगलर रैंगलर है तो गाड़ी तो हम लोग अगर उसको इज़्ज़त से नहीं लाएँगे तो कैसे? हम एंगल गलत गलत एंगल से ले लेंगे तो क्या मतलब थोड़ी ना उसका कुछ हो पाएगा। अब यार एक तो डर भी लगता है क्योंकि यहाँ पर आगे का कुछ दिखता ही नहीं। ओके तो इस बार भी हम लोग सही ढंग से एंगल लेंगे और इतनी ज़्यादा स्टीप इसकी ये चढ़ाई मतलब उतार इसका इतना ज़्यादा डीप है, मेरे को पता नहीं था। अब यहाँ से हम लोग फुल स्पीड में जा चुके हैं और यहाँ से मारेंगे अब सीधा जंप। अब देखते हैं कि हम लोग उधर मतलब सक्सेसफुल हो पाते भी है या नहीं। हम लोग टायर से तो ऊपर उठ चुके हैं और यार अभी हम लोग आखिर मतलब कहाँ, गिरने कहाँ वाले? समंदर में। अबे, ये कैसा रैंप था यार? बट हाँ हमने ये वाला रैंप हल्क की मदद से क्लियर तो कर ही लिया है। बट ये कैसा रैंप था? तो हमारी यहाँ पर जो स्विफ्ट है, ये पानी के अंदर चली जा चुकी है। अब ये किसी काम की नहीं बची। अब हम लोग पानी से ऊपर उठते हैं और देखते हैं कि आखिर हमारा रैंप था कैसा मतलब ये जो इधर है, वो क्या है। तो यार यहाँ पर ना टायर है और बड़े बड़े से वो वीएलसी मीडिया प्लेयर्स के कोन्स दिख रहे हैं हमको। तो ये है क्या? गाइस तो अब आपका स्वागत है एक और रैंप में और हल्क अपनी व्हाइट कलर की स्विफ्ट यहाँ पर लेकर आ चुका है। अब देखते हैं कि ये स्विफ्ट यहाँ पर किस प्रकार से परफॉर्म कर सकती है हल्क के शक्तियों के साथ। तो अब यहाँ से हम लोग फटाफट से मोड़ते हैं और अब देखो कि ये पीछे मतलब कितने ज़्यादा हल्क ने ला लिया था इस स्विफ्ट को। तो अभी यार यहाँ से हम लोग इसको धक्का देना ही पड़ेगा हमको। ओ तेरी, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होने वाला है यहाँ पर। ओ शिट शिट, बच गए बच गए। अब यार आराम से भाई, आराम से। <laughs> ओ my God अब इसको हम लोग बर्गर्स को यहाँ से ढिशुम करके उड़ा देंगे। और ये कहाँ पर पहुँच गए हम लोग? ये पैराशूट है क्या? हे भगवान मतलब तरह तरह के चीज़ें रखे हैं यहाँ पर, हेलीकॉप्टर रखा सॉरी फुटबॉल रखा है। और अभी हम लोग उसके ऊपर उड़ेंगे। और कहाँ पे? अरे ये ये कैसा मैप है? गाइस एक बार फिर से हम लोग ये वाला इस लेवल को ट्राई करते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम हम लोग फेल हो, हो चुके थे, क्योंकि हमको वहाँ से थोड़ी सी स्पीड कम करनी थी, क्योंकि हम लोग थोड़े से आगे ही जाकर गिर चुके थे। तो अभी यहाँ से हम लोग इस अपने व्हीकल को सरकाते हैं और यहाँ से लेकर जाते हैं। और यार यहाँ से भी थोड़ा सा सा खतरा ही टाइप रहता है, क्योंकि यहाँ पर तो पैराशूट है और वहाँ से हमारी जो कार है वो फिसलती है। अब यहाँ पर हमारी आई बटन है, तो इसको भी पार हमें करना है और यहाँ से बड़े ही धीरे से उड़ना है, ऐसे ज़्यादा ज़ोर से नहीं उड़ना। अरे यार शिट यार। गाइस हल्क आ चुका है अपने एक और स्विफ्ट के साथ और इस बार हल्क करेगा अपने इस कार को रिवर्स में ताकि स्पीड थोड़ी सी कम रहे और ये सुरक्षित यहाँ पर पहुँच जाए। और फाइनली आई थिंक ये सुरक्षित पहुँच चुके हैं। बट यार हल्क के पिछले दो कार्स, पिछले दो स्विफ्ट्स यहाँ पर ऑलरेडी मौजूद है। तो अब यहाँ से बड़ा ही ज़्यादा मुश्किल होने वाला है हल्क को अपनी इस वाले स्विफ्ट को निकालना, क्योंकि यार ये ना एकदम फिसलती हुई सरफेस है, ये फिसलती हुई सरफेस है, तो यहाँ से जो हमारी कार है ऐसे आसानी से फिसल सकती है। और एक तो इन गेम वालों ने यार यहाँ पर ही रख दिया इनकी स्विफ्ट को भी पुराने वाले, तो यहाँ से बड़े ही ध्यान से लेकर जाना पड़ेगा क्योंकि हमारी स्विफ्ट फिसल ना जाए कहीं। तो अभी हम लोग इनको ठोकेंगे और अभी हम लोग यहाँ पर पहुँच। गाइस तो लास्ट वाला स्विफ्ट के साथ राउंड तो करना इम्पॉसिबल था, इसलिए हल्क एक और रैंप पर पहुंच चुका है। ये अपनी बुगाटी की कॉपी लेकर, ये बुगाटी की कॉपी है दोस्तों, एक्चुअल बुगाटी नहीं है, उसकी कॉपी है। तो अब हम लोग इस वाले राउंड को तो यार एटलीस्ट क्लियर करना ही चाहिए हल्क की इज्जत रखने के लिए। तो अभी इस वाले राउंड को ना हम लोग ध्यानपूर्वक क्लियर करेंगे, क्योंकि यार इस वाले राउंड पर ना शाहरुख और विराट जी ने भी खेले हैं, शाहरुख खान सर और विराट सर ने भी खेले हैं, तो वो तो हार चुके थे। अब देखते हैं कि हल्क, अरे यार यहाँ का पंखा बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से घूमता है ना, वही तो दिक्कत है। हम लोग फटाक से जाएंगे, बच गए, बच गए। अरे यार ये मैं क्या, क्या कंट्रोल क्या कर रहा हूँ यार, शिट, एकदम नाम नाक कटा दी खुद की मैंने। तो यार इस वाले वीडियो में फ़िलहाल इतना ही रखते हैं। मैं थोड़ा सा मेडिटेशन वेडिटेशन करके आता हूँ क्योंकि मेरा फोकस ही नहीं बन पा रहा यार। सो, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना एंड हल्क के लिए मतलब मैं थोड़ा सा मेडिटेशन करके आता हूँ ताकि मैं अगली बार के चैलेंजेस में अच्छे से फोकस से खेल सकूँ और जीत के दिखा सकूँ। सो इस वाले वीडियो में फिलहाल इतना ही रखते हैं। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।